हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल मिशन बोर्डिया दो हज़ार इक्कीस में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे bihar board class 10th का रिजल्ट कब तक आएगा। अगर आप लोग भी जानना चाहते हैं bihar board class 10th का रिजल्ट कब तक आएगा तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें। अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। फ्रेंड्स, आप लोग को पता होगा कि क्लास टेंथ यानी ट्वेल्थ का रिजल्ट 24 मार्च को घोषित कर दिया गया, तो अब क्लास टेंथ का रिजल्ट कब तक आएगा? तो फ्रेंड्स, आप लोग को प-, आप लोग वीडियो देखे होंगे, यानी यूट्यूब पर ऐसे ऐसे वीडियो अपलोड हो रहे हैं जहां पर बताया जा रहा है कि साढ़े छः बजे रिजल्ट आएगा, आ जाएगा, कल आएगा, ऐसे बताया जा रहा है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम सीधे ऑफिशियल न्यूज़ बताएंगे आप लोग को, तो इस, इस वीडियो को शुरू से अंत तक आप लोग जरूर देखें। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं bihar board 10th result 2020 अप्रैल में घोषित होगा बिहार बोर्ड 10वीं का रिजल्ट। जो आप लोग का रिजल्ट है बिहार बोर्ड 10वीं का रिजल्ट, उसको अप्रैल महीना में घोषित किया जाएगा। आप लोग देख सकते हैं बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड यानी बी एस ई बी द्वारा कक्षा 10 की बोर्ड परीक्षा के परिणाम के संबंध में ले, लेटेस्ट अपडेट आई है। आप लोग देख सकते हैं इसके मुताबिक नतीजे आज यानी आज नहीं घोषित किए जाएंगे, बल्कि रिजल्ट अप्रैल में लॉकडाउन खुलने के बाद घोषित किया जाएगा। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग का रिजल्ट है वो अप्रैल में घोषित किया जाएगा। यह जानकारी बी एस ई बी के यानी बी एस ई बी के अध्यक्ष आनंद किशोर ने दी है। उन्होंने कहा है कि फिलहाल केवल 75% कॉपियों का यानी मूल्यांकन हो पाया है, जबकि 25% अभी बाकी है। फिलहाल कोरोना वायरस की वजह से पूरे देश भर में लॉकडाउन की वजह से सारा काम रोक दिया गया है। तो फ्रेंड्स, आप लोग को आप लोग जान लें कि आप अभी तक 75% कॉपी का मूल्यांकन हो पाया है और 25% जो कॉपियों का मूल्यांकन अभी बाकी है वह अभी लॉकडाउन के बाद यानी कॉप मूल्यांकन शुरू होगा। आप देख सकते हैं इसलिए 14 अप्रैल को लॉकडाउन खुलने के बाद ही परीक्षाओं के परिणाम घोषित किए जाएंगे। आप देख सकते हैं, हालांकि छात्रों को 10वीं बोर्ड परीक्षा परिणाम देखने के लिए ऑफिशियल वेबसाइट जो है बिहार बोर्ड का यानी bihar board online dot bihar dot government dot in पर विजिट करना यानी करते रहना चाहिए। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद आप लोग देख सकते हैं इससे पूर्व बिहार बोर्ड ने हाल में ही 12वीं यानी इंटरमीडिएट की बोर्ड परीक्षा के परिणाम घोषित किए। बिहार यानी बिहार 12वीं के बोर्ड परीक्षाओं के नतीजे घोषणा के बाद अब 10वीं के छात्रों को उम्मीद है कि बोर्ड का यानी जो रिजल्ट है वह जल्द जारी किया जाएगा। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ देश भर में कोरोना वायरस लगातार बढ़ते यानी बढ़ रहे मामले और रोकथाम के केंद्र और राज्य सरकारों के प्रयास के बीच बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड ने उत्तर पुस्तिकाओं के मूल्यांकन की प्रक्रिया को 31 मार्च 2020 तक यानी के लिए रोक दिया था। आप लोग देख सकते हैं, अब जबकि पूरे देश में 21 दिन का यानी 21 दिनों का लॉकडाउन चल रहा है, जो कि 14 अप्रैल तक रहेगा। तो bihar board 10th result 2020 के जारी किए जाने की उम्मीद 15 अप्रैल तक नहीं लगाई जा सकती है। तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं 15 अप्रैल तक भी नहीं लगाया, यानी लास्ट मंथ में रिजल्ट आएगा आप लोग का, ऐसे आप लोग को यानी संभावना है। इसलिए यानी ऐसा इसलिए भी संभव है क्योंकि यदि बोर्ड 31 मार्च के बाद कॉपियों का मूल्यांकन शुरू कर यानी करता है तो, तो भी इसमें 10 दिन लग सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग जान लें जो आप लोग का रिजल्ट है उसको अप्रैल के अंतिम सप्ताह में घोषित किया जाएगा। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।